आप देख रहे हैं दखल न्यूज मुख्य मंत्री अर्विंद केचरिवाल और कॉंक्रेस की अंतरिम अध्यक्ष सोन्या गांधी पर निशाना साथते हुए केंद्री मंत्री प्रकाश जावडेकर ने कहा दिन्ली के मुख्य मंत्री डंगा गरस्त छेत्रों में जाने की बजाए विधान सभा में इन दंगों में मरने वालों का मजह बता रहे हैं कल सोन्या जी ने प्रेस कॉंफेंस की और आज राष्टपती के दर्वाजे पर पहुचे और वहां भाजपा पर दो शारोपड कर रहे हैं जावडेकर ने आरोप लगाया कि ये दो दिन की हिंसा नहीं है दो महिने से लोगों को उकसाया जा रहा है सीए पारित होने के बाद राम दिला मैदान में सुनिया गांधी जी की रैली हुई जिसने उन्होंने कहा था कि आर पार की लड़ाई है फैसला लेना पड़ेगा इस पार या उस पार उकसानी का काम वही से शुरू हुआ है विधान सभा में मुख्य मंतरी कौन-कौन मरे उनका मजब क्या था ये बता रहे हैं तो ये और कॉंग्रेस कल प्रेस कॉंफरेंस की सुनिया जी ने आज राष्ट्रपती के दरवाजी पर पहुंचे और वहां बीजेपी को दोस्ट देने में लगे है लेकिन मैं बताना चा आता हूं कि ये दो महिने का अंदोलन केवल नहीं है यानि आज दो दिन की इंसा नहीं है दो महिने से लोगों को उकसाया जा रहा है 11 दिसम्बर को नागरिकता कानून का संशोधन हुआ 14 दिसम्बर को राम लीला में कॉंग्रेस की रैली हुई उसमें सोनिया जी ने कहा या आरपार की लड़ाई है फैसला लेना पड़ेगा इस पार या उस पार प्रेंका और राहुल गांधी पर निशाना साधते हुए प्रकाश जावलेकर ने कहा प्रेंका ने कहा कि लाखों को बंदी बनाया जाएगा जो नहीं लड़ेगा वो कायर कहलाएगा राहुल गांधी ने कहा कि आप दरोमत कॉंगरेस आपके साथ है किसी की नागरिकता नहीं जानी है ये जानते हुए भी जान पूछ कर ऐसे गलत पेयानी और डर पैदा करना ही इसकी प्रेश्ट भूमी है उकसाने का काम बही से शुरू हुआ है आपके पाशर ताहिर हुसेन के मकान पर मिले पत्थर पैचोर बंग गुलेल का जिक्र करते हुए केंद्र मंत्री प्रकाश चावडेकर ने कहा कि ताहिर के घर पर तंगे की तैयारी का सामान मिला है ये लोग जिनना वाली आजादी 100 करोड पर 15 करोड भारी असम को अलग करना पड़ेगा ये सब उकसाने वाले भाशर हुए पुलिस पर हमला हुआ लेकिन कॉंग्रेस और आप चुप है हम ओची राजनेती की बर्चना करते हैं केंद्र और दिल्ली पुलिस के वकील सॉलिसिटर चनरल तुशार महता ने कहा कि कल कोट में आदेश जारी कर जवाब मांगा था कि जो भड़काओ बयान दिये गए थे उन पर कारवाई की जाए जबकि ये बयान एक दो महीने पहले दिये गए है याचिका करता केवल तीन भड़काओ बयानों को चुनकर कारवाई के मांग नहीं कर सकता सॉलिसिटर जनरल तुशार मेहता ने कहा कि हमारे पास इन तीन हेट स्पीच के अलावा कई और हेट स्पीच है जिसको लेकर शिकार दर्ज कराई गई याचिका करता ने चुनिंदा सिर्फ तीन वीडियो का हवाला दिया है एक जनहिती याचिका में ऐसा नहीं होता केंदर को पक्षकार बनाया जाए या नहीं ये कोट को तै करना है याचिका करता को नहीं हम हिंसा को नियंतरित करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं केंदर की इस दलीन पर याचिका करता की ओर से बोले वकील कोलिन गोजान विश्ट ने कहा कि सबसे पहले आज ही सभी के खिल एसा किया और फाईयर दर्च किये गए हैं या चिका करता है इस पर इफ इसपार चाहता है कि कप्ल मिश्रा ने ऐसा किया या वारिस पठ्ञान ने ऐसा किया मौत या आजचनी या लूट-पार्ट होने पर हमें एफ-इस दच करनी होती है अन्य-मुद्दो में समय लगता है दिल्ली में हुई इस इंसा ने पूरे देश को हिला कर रख दिया है। नागरिक्ता कानून को लेकर बीते रविवार को सी ए, विरोध और समर्थक आमने सामने आ गए। देखते ही देखते नौर्थ इस दिल्ली जल उठी। इस इंसा को भड़काने में राइनितिक दलों से जोड़े निताओं के नाम भी सामने आ रहे हैं। इसमें एक नाम आदमी पार्टी के पार्षित ताहिर हुसेन का है। जिन पर दंगा बढ़काने के साथ ही इंटलिजन्स बीरो के कांस्तेवल अंकिश शर्मा की हत्या के गंबीर आरोप लगे हैं। इस हत्या में उनकी भूमिका को संदिक दिमाना जा रहा है। हलाकि आप निता हुसेन ने सफाई देते हुए खुद पर लगे सबी आरोपों को नकारा है। ताहिर दिल्ली की राइनीती का जाना माना चैरा नहीं है। लेकिन नौर्थ इस दिल्ली में शाहदरा नहरू नगर चांदबाग के इलाके में ताहिर का रसूख है। आम आदमी पार्टी से 2017 में नेरू वियार से आठवी पास ताहिर हुसेन पारसर बने। ताहिर ने एक वीडियो जारी करते हुए अपनी सफाई दी है कि इन मामनों में उनकी कोई भूमिगा नहीं है। लेकिन पुलिस जब ताहिर हुसेन के घर की शत पर पहुंची तो दंगा बढ़काने वाली कई आपात्ती जनक चीज़े मा मिली। हमला करने के लिए शत पर भारी मात्रा में इंट के टुकड़े और पत्थर जमा किये गए थे। इसके लावा गुलेल और बड़ी संक्या में पेट्रॉल बंबी पुलिस द्वारा बरामत किये गए हैं। लोगों को घर चापा मारने के लिए आयकर अफसरों ने किंद्रे रिजर्फ पुलिस बल की मदद दी थी। एक साथ दरजन भर ठिकानों पर आयकर रेट की खबर से हड़कम मच गया है। बीती बारा फरवरी को प्रधान आयकर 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 ने चिताफ में दी थी कि जो लोग आयसे अधिक संपत्ती संचित कर रहे हैं। प्रवरी करने और आयकर की चुरी करने के लिए चिन्हित कर रखा है। गुरुवार की सुभा छे बदे के लगभग आयकर विभा की छे गाणिया नर्मदा शुगर मिल के अंदर प्रवेशकी दो वहां मौझूद करमचारी अधिकारी सकते में आगए। टीम ने सभी को आफिस से बाहर निकाल दिया और नर्मदा शुगर मिल के सभी दफतर में आयकर की टीम दस्तवेश खंगालने में जुट गई। टीम के साथ कुछ पुलिस करमी भी गेट और शुगर मिल के तैनाथ हो गए। किसानों को किसी भी दफतर के अंदर नहीं जाने दिया और ना ही मीडिया को। शुगर मिल के साथ इथिनौल और पिजली बनाने किया काम भी किया जाता है। शक्ती शुगर मिल कौडिया में भी करवाई जारी है। भुपाल के इंकम टेक्स की टीमें दस्तावेश की जांच कर रही हैं, पिपरिया में भी छेतर के प्रसिद उद्योगपती ठैनी वाले सेथ की साथ मिलो और कई कार्यानों पर इंकम टेक्स की एक तरजन से अधिक टीमों ने गुरुवार को सुभा छे बजे से छापामार प्राडियों में आए इंकम टेक्स अधिकारियों ने जैगर राज राइस मिल, खापर खेडा राइस मिल, शोभापुर, राम देव शुगर मिल, वन खेडी, शक्ती, शुगर मिल, कौडिया सहित, बैतूल और गुजराथ, बॉटर पर स्थे शुगर मिल, पिपरिया में, एक ग्रोशी ना, ट्रेटर्स के काखसाद खंगाले हैं, सरकार की नीतियों को लेकर पूर्व मंत्री और नरिलाविधायक विश्वास सारण ने कमलना सरकार पर जम कर निशाना साथा और कहा कि सरकार में अव्यद उत्खनन जोरोपर किया जा रहा है, सरकार ने विग्याप से लखवा लग चुका है, जब पैसे ले लेकर पोस्टिंग की जाएगी तो प्रशाशन ठीक धंग से काम नहीं करेगा, यह सरकार केवल शराब व्यापारियों की जेब भरने में लगी हुई है, स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट को केवल इसलिए अटकाया जा रहा है, क्यों इसे मुद्दा बनाकर आगामी नगरिये निकाय चुनाव में फाइदा ले सकते हैं। मुटी रकम लेकर अधिकारियों की पोस्टिंग होगी तो मंत्री या मुख्य मंत्री या सरकार उनको ठीक से नहीं चला सकती, वो उल्टा आग दिकाते हैं सरकार को, जोकि पैसे देके उन्होंने पोस्टिंग किये। अधिकार निवेश की बात करती है तो जमीनी स्तर पर इसका कोई अफर नहीं दिखाई देता, आप निवेश को आईफा अवार्ड से जोडते हो। वो हर कांग्रेस और भाष्पा में विवक्त करना चाहते हैं। उनके लिए अधिकारी कोई कांग्रेस ही हो जाता है कोई भाष्पा वाला हो जाता है। उनके लिए प्रोफेशनल्स चाहे वो वकीन हों, डॉक्टर हों, इंजीनियर हों, आर्किटेक्ट हों, कोई भाष्पा का हो जाता है, कोई कांग्रेस का हो जाता है। तिकी बड़ा अश्यरी की बात है। जब आप इंडरस्ट्रियल डिवलोपमेंट की बात करते हो, तो आप इंवेस्टमेंट पर कोई काम नहीं करते हैं, केवल लफाजी करते हों। आप इंवेस्टमेंट को आइफा अवार्ट से जुड़ते हों। मदबर्देश चे विधानसभा सीटों को लेकर बीजेपी और कॉंग्रेस के अपने अपने गड़ित हैं। भाजपा के तीन सीटों पर रासभा जाने को लेकर सहकारिता मंत्री गोविन सिंग ने कहा कि रासभा चुनाव में कॉंग्रेस की दो सीटे आएंगी। भाजपा की एक सीट आएगी। गोविन सिंग ने पूर्व मुखिमंती शिवराज सिंग चोहान पर तंच कफते हुए कहा कि हमारे मुखिमंती कमलनात गोशना नहीं करते जो गोशना करते हैं उनको जनता ने सडख पर ला दिया है। दिल्ली हिंसा खुलेकर गोविन सिंग ने कहा कि इसके लिए पियम मोदी और अमित शाहाद जिम्यदार है। वैशनव ने बताया कि नक्सलियों के द्वारा सुरक्षा बलों को टार्गेट करने के लिए बुद्वार को रात के अंधेरे में कोली चलाए गई। जिसके बाद जवानों की ओरते जवावी कारवाई में नक्सली भाग खड़े हुए हैं। नक्सलियों के आधार इलाके में सुरक्षा बल के जवानों के द्वारा डेरा डाल कर कैम्प खोलने के बाद से लगातार नक्सलियों के द्वारा विरोज किया जा रहा है। 20 दिन पहले इस इलाके के करीब दो दर्जन गाउं के सेक्रो ग्रामीरों के द्वारा कैम्प के सामने धरना प्रदशन कर एक सप्तहा तक विरोज जताया गया। इस इलाके में 7 दशक के बाद Force की चहल कदमी हो रही है जिससे नक्सलियों में वोक्लिहार दिख रही है। अबुजमान के बाद नक्सलियों का सबसे सेव जोनमाने जाने वाले कड़े मेटा इलाके में स्वरक्षाबलों के तैनाती से माहल गरमाया हुआ है। सुनिय मुख्य मंत्री जी और मंत्री जी आपकी व्यवस्थाव में अव्यवस्था देखाना पत्रिकारता का धर्म है सो हम निभा रहे हैं और आपको चेता भी रहे हैं कि आपके द्वारा दी गई राशी का क्या दुर्पियोग हो रहा है मंत्री गोविन सिंग राजपूर जी आपकी विधान सभा में एक स्कूल ऐसा है जो पिछले बारा सालों से बन रहा है मगर आज दिनांग तक पूल नहीं हो पाया है आप इतना तो जानते ही है एक साधरन सा स्कूल भवन बनने में बारा महिने ही परियाप्त है तो बारा साल क्यों लग गए बस यहीं से किसी घोटाले की बू आने लगती है और आपको बता दें कि ये घोटाला कोई और नहीं बलकि गाओं के सरपंच और सचिव की मिली भगत से सरकार की दी हुई राशी का जम कर बंदरबाट हो गया है और स्कूल सिर्फ कागजों पर ही बन पाया है तो मंत्री जी गलती आपकी भले ही ना हो पैसा तो आप आपकी सरकार ने दिया है मगर आप से शिकायद ये जरूर है कि आप मंत्राले के ये कमरों से निकल कर जनता के बीच क्यू नहीं जाते हैं उस जनता के बीच जिन्होंने आपको मंत्राले तक पहुचाया है आखिर उस जन्ता के लाब के लिए दिया गया सरकारी पैसा सही जगा उपियोग हुआ ये नहीं ये देखने की जिमेदारी आपकी है मंत्री जी क्योंकि वोट मांगने जन्ता के बीच आप खुद चल कर गए थे मंगर कोई दबंगों के हाथ में ये काम रहा है किसी ने कुछ नहीं किया अब आपको पूरा मामला बताते है दरसल जैसी नगर अंतरगत आने वाली ग्राम पंचायत सेवन के ग्राम सोन कुआ की शाष्किय प्रात्मिक शाला पिछले 12 सालों से निर्माणा धीन है इस शाला का निर्माण हो रहा है परन्तू आज दिनांग तक पूर्ण नहीं हो पाया है 12 सानों का समय बहुत लंबा होता है ऐसे में सरकार के किसी भी जिमेदार व्यक्ती ने इसकी सुद भी नहीं ली है अब बात बच्चों के भविशिकी है तो बच्चे पढ़े कहां बैठ कर या शिक्षक सभी बच्चों को पढ़ाएं कहां बच्चों के भविशिकी चिंता में इसकूली बच्चों को गाओं के ही एक परिवार ने पना दी है और इसकूल अपने घर पर ही लगवाना शुरू कर दिया है बच्चे कहां बैठ कर पढ़ेंगे इसकी चिंता सरपंच और सचिव को बिलकुल नहीं है ये तो मिली भगत से स्कूल निर्माण के लिए मिली सरकारी राशी का जमकर बंदर बांट कर बैठे हैं सोनकुआ गाओं की ये स्कूल कागजों पर बारा सालों से सरपंच और सचिव बना रहे हैं मगर इनकी नियत में खोट है इसी लिए ये स्कूल भवानाज तक नहीं बन पाया है सोनकुआ गाओं के इस जरजर कच्चे मकान में ये स्कूल लगाई जा रही है जहां स्कूली बच्चे सुरक्षित नहीं है मगर मजबूर है क्योंकि पढ़ेंगे नहीं तो बढ़ेंगे कैसे शिक्षक से स्कूल के बारे में पूछने पर बताया कि दबंगों की देहशत के चलते हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं उनकी देहशत के चलते ग्रामीर शिक्षक किसी से शिकायद भी नहीं कर पाते हैं क्योंकि गाँ वालों का कहना है कि स्कूल की बिल्डिंग एक बार बनते बनते धराशाई हो गई और फिर से बनना शुरू हुई तो आज तक नहीं बन पाई आज स्थिती ऐसी है कि देश का भविश्य खुले आस्मान के नीचे बैट कर पढ़ाई करने को मजबूर है मंतरी जी जरा मंतराले के ऐसी कमरों से निकल का बाहर आई है और जनता के बीच जाकर देखिए सिंग्राली में यूरिया खाद की किल्लत से जूज रहे जिले के किसानों के लिए राट भरी खबर है पहली बार रेल के रेक्स से बर्गवां रेलवे पर यूरिया खाद इस्टेशन पर पहुंचा जिसका उद्गाटन जिले के कलेक्टर के विए चौदरी ने किया कलेक्टर चौदरी ने कहा कि लंबे समय से खाद की माहिंग हो रही थी जो कि अब पूरी हो गई है इससे किसानों को खाद के लिए अब किसी तरह की परिशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा और उन्हें सस्ते दर पर परियाप मातरा में खाद मिल सकेगी जिले के किर्शिय दिकारी आशिश पांडे ने बताये कि रेक ना लगने से किसानों को जो 40 रुपए एक्ट्रास ट्रांस्पोर्टिंग चार्ज देना होता था जो अब उन्हें नहीं देना पड़ेगा अभी 15 दिन के भीतर दूसरा रेक भी युडिया से भरा आने वाला है तता अप्रेल महीने तक डीएपी की भी एक रेक आएगी अब किसानों को खाद के लिए कहीं नहीं बटकना पड़ेगा गौर तलेबे के एक रेक में लगबख 60,000 बोरी खाद के डिलिवरी होती है उक खाद की विक्री निजी विक्रेकताओं के द्वारा के सानों को की जाएगी जिसमें कमपनी द्वारा डीलर्शिप की जिम्मेदारी सादू सरण शाक होसों पी गई है मौसम एक बाव सिर्क करवट ले रहा है और पूरे मध्य प्रदेश में सर्दी बढ़ गई है आने वाले चार दिनों तक मौसम अपने रंग बदलता रहेगा मौसम विभाग के अनुसार पिश्ले 24 घंते के दोरान प्रदेश के वीवा संभाग के जिलों में कहीं कहीं बार करतन नहीं हुआ है प्रदेश में सबसे कम नियुंतन ताकमाल 10 डिग्री सेल्सियस छिंदवाडा राइसेन वा खरगौन में दर्च किया क्या है मौसम विभाग के अनुसार मध्य प्रदेश के मौसम में 29 फरवरी से बड़ा बदलाव आ सकता है 29 फरवरी सी 2 मार्ट के कई जगों पर ओले गिरने से किसानों को नुकसान हो सकता है पूरवी मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में पहले ही उलावरिष्टी हो चुकी है विभाग का कहना है कि 29 फरवरी से पश्चमी विच्छोब आ रहा है जो काफी मजबूत है इससे प्रदेश के पश्चमी छे ठेलों से मेलो तर पकडंडियों से सडकों तर गाउं से शेहरों तर व्यापार से उद्योगों तर राज़्टीती से कूटनीती तर दखन नियूस आपके हद पर आप देख रहे हैं दखन नियूस